साथियों, मुझे बहुत प्रसन्नता है कि आप सभी के द्वारा आज इस उत्सव की शुरुआत की जा रही है। मैं आज विशेष रूप से उस विषय पर बात करना चाहता हूं जिस पर दो दिन पूर्व दादा ने अपनी चर्चा में खास करके युवा पीढ़ी को बताया था और विषय था मेक द राइट चॉइस। मैं समझता हूं ये विषय आज के संदर्भ में ये बहुत ही प्रासंगिक है, बहुत ही सार्थक है। जीवन में सही और गलत विकल्प के बारे में Dada Vaswani ने कितने सुंदर विचार रखे, मैं उन्हें आज दोहराना चाहता हूं। दादा ने कहा, सही विकल्प चुनने के लिए हमें अपनी चेतना को शांत कर लेना चाहिए, हमें अपनी भावनाओं को शांत रखना चाहिए। हर तरफ ईश्वर को उपस्थित मान करके खुले हृदय से विचार करने पर हम सही विकल्प चुन सकते हैं। जीवन का प्रत्येक अनुभव हमें एक शिक्षा देता है। ये हम पर है कि वो हम वो शिक्षा किस तरह लेते हैं। आज के नौजवानों को Dada Vaswani की इन बातों से प्रेरणा लेनी चाहिए। जीवन पथ पर व्यक्ति को हमेशा ऐसी परिस्थितियों से दो चार होना होता ही है। कभी-कभार इंसान सोचता है कि मैं अकेला हूं। मैं हमेशा कहता हूं कि कोई कभी अकेला नहीं होता है, उसके साथ प्लस वन होता है, जिसको आप देख नहीं पाते हैं, जिसको कभी देखा भी नहीं है, लेकिन जिसका स्मरण मात्र आपके भीतर एक चेतना जगा देता है, वो ईश्वर का कोई न कोई रूप हर पल आपके साथ होता है और वही आपकी अपनी शक्ति को अनेक गुना बढ़ा देता है। और इसलिए कोई अकेला नहीं होता है। और इसलिए जब भी, जैसे दादा ने कहा कि जब भी निर्णय करें, ईश्वर को साक्ष्य मान करके करें। हम भी हर पल सोचे, हम अच्छा करते हैं तब भी अकेले नहीं है, बुरा करते हैं तब भी अकेले नहीं है, कोई न कोई हमारे साथ है। आज समाज में व्याप्त तमाम बुराइयों की बड़ी वजह भी यही है कि सही और गलत को जानते हुए भी कुछ लोग गलत का विकल्प चुन लेते हैं। महाभारत में भली भांति कहा गया है, दुर्योधन कहा करता था कि जानामि धर्मम न च मे प्रवृत्ति। धर्म क्या है, अधर्म क्या है, सब मैं जानता हूं, मुझे समझ है, मैं भेद कर सकता हूं, लेकिन मेरी प्रवृत्ति ऐसी है कि मैं अधर्म ही करूंगा। भ्रष्टाचार हो, जातिवाद हो, अपराध हो, ड्रग्स की लत हो, इन सभी से निपटा जा सकता है अगर इंसान अपने जीवन में विकल्प चुनने में की प्रवृत्ति में सुधार करे। समाज के हर व्यक्ति का सही विकल्प चुनना और उस पर आगे बढ़ना सशक्त समाज का भी आधार होता है।